हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Justforcode. दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए एक और अमेजिंग पार्ट लेके, अमेजिंग चैप्टर लेके JavaScript का, यानी कि JavaScript का ये चैप्टर है। दोस्तों देखिए हमने एक फाइल बना लिया है, इसमें हमें टेस्टिंग करना है सब कुछ, इसलिए हमने यहाँ पर एक फाइल बनाया और उसके ब्राउजर में भी रन कर लिया। तो सबसे पहले आपको नोट्स देखना है, यहाँ पर आइए और देखिए नोट्स में आपको बूलियन इन रिएक्ट यानी बूलियन इन रेस्पेक्टिव JavaScript, यानी कि हमें JavaScript में बूलियन को समझना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको OPERATORS को भी पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बूलियन को समझ लेते हैं कि JavaScript में बूलियन क्या होता है, व्हाट इज बूलियन यहाँ पर लिखा गया। Boolean is a data type and also a pre defined function which decide that which statement is true और फॉल्स, यानी कि जो बूलियन है वो एक डेटा टाइप भी है और प्री डिफाइंड फंक्शन भी है जो कि डिसाइड करता है कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है या कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। और यही बूलियन है, यानी कि जो बूलियन डेटा टाइप है यही आपको आपके सिस्टम को इंस्ट्रक्शन देता है कि ये स्टेटमेंट फॉल्स है या ट्रू है, ठीक है। तो इसकी टेस्टिंग करते हैं थोड़ा, उसके बाद आगे काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाइए जरा और स्क्रिप्ट टैग को इनेबल करिए इस तरीके से। यहाँ पर सबसे पहले जैसे मैंने यहाँ पर एक कंडीशन पास किया, एक वेरिएबल बनाया इस तरीके से एक्स के नाम से, और यहाँ पर क्या करता हूँ मैं ट्वेंटी को असाइन कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर टर्मिनेट करूँगा, एक वेरिएबल और बनाता हूँ वाई के नाम से, और यहाँ पर मैं थर्टी को असाइन कर देता हूँ। इस तरीके से कॉमा से सेपरेट करेंगे इस तरीके से यहाँ पर, और यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग में प्रिंट कर देंगे। तो अगर आपने यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग का इस तरीके से, और यहाँ पर हम एक्स प्लस वाई को प्रिंट करेंगे, एक्स प्लस वाई, तो यहाँ पर हमारा जो कंसोल में ये जो रिजल्ट है वो प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे, टेस्टिंग के लिए मैंने रिलोड किया और यहाँ पर इंस्पेक्ट करेंगे तो कंसोल में इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी प्रिंट हुआ, लेकिन हमें बूलियन स्टेटमेंट को चेक करना है। तो बूलियन का मतलब क्या हुआ कि जैसे हमें यहाँ पर एक वेरिएबल और बनाइए जेड के नाम से और यहाँ पर कंपेयर करिए इसको, ठीक है। तो हमने कंपेयर किया एक्स इज ग्रेटर देन, यानी कि x is greater than Y, इस तरीके से मैंने कंपेयर किया है और यहाँ पर प्रिंट करेंगे जेड को, ठीक है। आपको जेड को प्रिंट करना है, तो अभी रिजल्ट क्या मिलेगा यहाँ पर देखिए मैंने जेड को प्रिंट कर दिया है और यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे जरा, तो अभी यहाँ पर ट्रू आएगा। ट्रू क्यों आया? क्योंकि ये बूलियन डेटा टाइप है, ठीक है। ट्रू और फॉल्स जो होते हैं वो बूलियन डेटा टाइप है। तो किसी भी कंडीशन को, किसी भी स्टेटमेंट को कौन डिसाइड करेगा? जैसे यहाँ पर हमने एक कंडीशन लगाया कि हमारा जो एक्स है वो वाई से बड़ा है, ठीक है। तो ये अभी आपको देखने में तो लग रहा होगा कि हाँ, ये तो हमें समझने में भी आ रहा है कि जो है हमारा जो है एक्स वो वाई से छोटा है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिखा है x is less than Y, यानी कि जो एक्स है वो हमारा वाई से छोटा, ऐसा स्टेटमेंट लिखा है, इसलिए क्या आया, ट्रू आया। अगर इसी को हम यहाँ पर x is greater than Y कर दें तो अब क्या आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है। तो ये आपके सिस्टम को कौन बता रहा है, यानी कि आपको यहाँ पर फॉल्स या ट्रू का मतलब क्या हुआ, यानी कि फॉल्स का मतलब होता है जीरो और ट्रू का मतलब होता है वन। तो जीरो वन के फॉर्म में सिस्टम को इंस्ट्रक्शन जा रहा होगा और उसी के हिसाब से यहाँ पर आउटपुट हमें मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो है ट्रू और फॉल्स हमें इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो बूलियन आपको ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है इसमें, बूलियन बस आपको इतना याद रखना है कि बूलियन एक डेटा टाइप है और प्री डिफाइंड फंक्शन भी है। तो आपसे अगर कोई पूछ लेता है कि जो ट्रू या फॉल्स होता है वो किस तरह का डेटा टाइप है, तो आपको बूलियन टाइप का डेटा टाइप बताना है, यानी कि ट्रू और जो ट्रू और फॉल्स जो होता है आप लोग कई बार यूज़ करोगे आगे तो वो बूलियन डेटा टाइप ही है, ठीक है। यहाँ पर आएंगे आप, अगर आप बूलियन फंक्शन का यूज करते हो, यानी कि अगर आप चाहो तो बूलियन फंक्शन के अंदर भी सब कुछ कंपेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर इतना बड़ा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, आप एक काम करिए जरा बूलियन फंक्शन को यहाँ पर यूज करिए। तो बूलियन नाम का जो फंक्शन है उसको कॉल करिए और टेन is less than twenty, इस तरीके से मैंने डिफाइन किया। उसको मैं किसी मतलब आउटपुट पॉसिबिलिटी के अंदर रखूंगा, तो मैंने कंट्रोल एक्स किया और अलर्ट के अंदर इसको रख देता हूँ यहाँ पर इस तरीके से, जिससे क्या होगा हमें रिजल्ट इंस्टेंट मिल जाएगा। रिलोड करिए इस तरीके से, यहाँ पर आके आर कंट्रोल आर प्रेस करेंगे तो आपका रिलोड हो जाएगा। ये देखिए ट्रू आया इस तरीके से, क्योंकि जो आपका टेन है यानी कि जो टेन है वो ट्वेंटी से छोटा है। अगर यही चीज़ हम यानी कि जो है ग्रेटर देन कर दें, यानी कि ten is greater than twenty कर दें, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर ट्रू सॉरी फॉल्स आएगा। क्यों फॉल्स आएगा? क्योंकि यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है ये गलत है। तो ये जो ट्रू फॉल्स ये जो सिस्टम को समझाने का काम कर रहा है, ये कौन कर रहा है, बुलियन फंक्शन कर रहा है अभी, ठीक है। तो बुलियन एज अ फंक्शन आप कॉल कर सकते हो या बुलियन को सिर्फ आप आ, मतलब यूज कर सकते हो, यानी कि डेटा टाइप। तो बुलियन दोनों है, फंक्शन भी है डेटा टाइप भी है। तो एक प्री डिफाइंड फंक्शन भी होता है और बुलियन डेटा टाइप भी होता है। तो आपको बुलियन डेटा टाइप की बात करें तो ट्रू और फॉल्स, यानी कि जो ट्रू लिखते हैं इस तरीके से और जो फॉल्स लिखते हैं यहाँ पर, वही आपका बुलियन डेटा टाइप है, ठीक है। ट्रू और फॉल्स ये आपका डेटा टाइप हो गया, और बुलियन जो है ये क्या हो गया, एक फंक्शन हो गया। तो बुलियन अगर आपसे कोई पूछता है कि बुलियन क्या है, तो बुलियन आपको ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है, बता देना है कि बुलियन एक डेटा टाइप है और प्री डिफाइंड फंक्शन भी है, ठीक है। तो आपका इसका मेन यूज जो है वो project में ही समझ में आएगा। यहाँ पर आप इस से टेस्टिंग करिए ट्रू और फॉल्स करके, थोड़ा आपको टेस्टिंग कर लेना है, उसके बाद आगे इन चीज़ों पे हम लोग आगे यानी कि डीप में बात करेंगे, ठीक है। जब आपका project स्टार्ट होगा तो ये सब सिचुएशन कई बार आएंगे, तो इसको हम लोग वहाँ पर देखेंगे। फिलहाल यहाँ पर आइए जरा नोट्स में, और यहाँ पर देखिए इसके जस्ट जस्ट बाद यहाँ पर OPERATORS का यहाँ पर लिखा गया। तो हाउ टू यूज ये सब नोट में बताया गया कि किस तरीके से आपको यूज करना है बुलियन को। OPERATORS in JavaScript, what is operator? Operators is a mathematical symbol use to manipulate between two data, यानी कि दो डेटा दो डेटा के बीच में आपको मैनिपुलेशन करने के लिए OPERATORS का यूज करना होता है, ठीक है। तो व्हाट इज ऑपरेंड्स यहाँ पर लिखा गया है, the data of operator are known as operands, यानी कि जो डेटा होता है ऑपरेटर से पहले जो यूज होता है, जैसे यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में एक्सप्लेनेशन विद डायग्राम यहाँ पर लिखा गया, तो फोर प्लस फोर लिखा गया, इसका मतलब क्या हुआ, ये जो फोर होगा ये आपका ऑपरेंड होगा या तो डेटा होगा, और ये जो प्लस होगा इसको बोलेंगे ऑपरेटर, यहाँ पर लिखा गया इस तरीके से। और फिर ये जो लास्ट वाला फोर है इसको बोलेंगे डेटा या तो ऑपरेंड्स। तो डेटा या ऑपरेंड्स इसको बोलेंगे, यानी कि जो ऑपरेटर से पहले होगा, जैसे ऑपरेटर से पहले फोर है तो इसको ऑपरेंड्स बोलेंगे या तो डेटा बोलेंगे, ऑपरेटर के बाद में जो है उसको भी ऑपरेंड्स बोलेंगे या डेटा बोलेंगे। तो जरूरी नहीं कि यहाँ पर यहाँ पर फोर या फाइव लिखा हो, आप यहाँ पर कोई भी नंबर हो सकता है ऑपरेटर के बाद, स्ट्रिंग भी होगा तो उसको भी हम डेटा या ऑपरेंड बोलेंगे, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हमें स्ट्रिंग को भी कॉन्केट करना पड़ता है कई जगह पे, हमने आपको बताया भी कॉन्केटिनेशन करना कैसे करना है JavaScript में, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा गया types of operator, types of operator, यानी कि कुछ ARITHMETIC ऑपरेटर होते हैं तो कुछ कंडीशनल ऑपरेटर होते हैं तो कुछ लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं, कुछ कंपेरिजन ऑपरेटर होते हैं, तो अलग अलग तरह के ऑपरेटर होते हैं। तो फिलहाल हमें ARITHMETIC ऑपरेटर पे कुछ प्रैक्टिस करना है। यहाँ पर देखिए इतना सारा ARITHMETIC ऑपरेटर है, जैसे प्लस माइनस है ना, multiplication division modulus plus plus, इसको बोलते हैं इंक्रीमेंट ऑपरेटर और इसको बोलते हैं डिक्रीमेंट ऑपरेटर, ठीक है। ये हो गया आपका इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट। तो एक एक करके सबका यहाँ पर यूज देखेंगे। तो यहाँ पर आइए जरा, सबसे पहले हम एक अलर्ट में पास करते थे डायरेक्ट इस तरीके से। मैंने पास किया फिफ्टी प्लस ट्वेंटी, इस तरीके से मैंने लिखा। तो ये कौन सा ऑपरेटर है आपका, एडिशनल ऑपरेटर है। यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे, यानी कि पेज में आकर रिलोड करेंगे तो आपको कैलकुलेशन मिल जाएगा। इस तरीके से सेवेंटी आ गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर मतलब सब्ट्रैक्शन ऑपरेटर का यूज़ करते हैं, यानी कि माइनस का, और यहाँ पर आकर रिलोड करते तब भी आपको यहाँ पर थर्टी मिल जाता है, यानी कि माइनस होकर मिल जाता है। इसी तरीके से आप मल्टीप्लाई करते, यानी कि जो है मल्टीप्लिकेशन का सिंबल लेते हैं और यहाँ पर रिलोड करते हैं तो यहाँ पर देखिए मल्टीप्लाई हो जाएगा इस तरीके से, इस तरीके से मल्टीप्लाई हो गया। और डिवाइड भी करते तो आपका ये डिवाइड भी हो जाता। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे ऑपरेशन आपने कई बार परफॉर्म किया, इसलिए मैं यहाँ पर कुछ भी आपको बता नहीं रहा हूँ। अब यहाँ पर एक और आया, यानी कि इसके जस्ट बाद यहाँ पर देखिए नोट्स में लिखा हुआ है मॉड्यूलर ऑपरेटर, इसको बोलते हैं मॉड्यूलस ऑपरेटर या तो रिमाइंडर ऑपरेटर इसको बोलेंगे, यानी कि मॉड्यूलर या तो रिमाइंडर ऑपरेटर इसको बोला जाएगा दोस्तों। programming में इसको मॉड्यूलस या तो रिमाइंडर ऑपरेटर बोला जाता है, ठीक है। तो किसी भी नंबर का रिमाइंडर निकालना होगा, रिमाइंडर का मतलब क्या हुआ, जैसे हमने यहाँ पर लिखा है फिफ्टी डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, तो अभी आपको आंसर मिल रहा है डायरेक्ट, ठीक है। रिमाइंडर का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर आपको टेन रिमाइंडर आना चाहिए, तो टेन रिमाइंडर का कैसे आएगा, यहाँ पर आइए जरा मॉड्यूलर ऑपरेटर का यूज़ करिए, यानी कि परसेंट का सिंबल होता है इसको देना है, जो कि फाइव नंबर पे होता है, न्यू यानी कि जो आपका फंक्शन की होता है उसके जस्ट नीचे जो न्यूमेरिक की होता है उसी में फाइव नंबर पे होता है, तो शिफ्ट के साथ आपको दबाना है। अभी देखिए इसका रिमाइंडर क्या आएगा, एक बार रिलोड करेंगे यहाँ पर आके, यहाँ पर मैंने इस तरीके से रिलोड किया तो रिमाइंडर क्या आया, टेन आया इस तरीके से, ठीक है। यानी कि मॉड्यूलर ऑपरेटर ने रिमाइंडर यानी कि जो आपका शेष बच जाता है, जैसे यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्टी में कितनी बार जा सकता है, दो ही बार जा सकता है, तो ट्वेंटी टू जा फोर्टी होगा और टेन रिमाइंडर आपका बचा जो कि आपको यहाँ पर रिजल्ट के रूप में दिख रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ पर रिमाइंडर का जो वैल्यू है वो इस तरीके से लिखिए, आप इनपुट फील्ड बनाइए इस तरीके से, यानी कि इनपुट फील्ड बना के यहाँ से डेटा निकाल के आप इसको प्रिंट करके दे सकते हो। तो आपको टास्क दिया जाएगा, इससे रिलेटेड टास्क दिया जाएगा आपको। फिलहाल इस पर मैं ज़्यादा वो नहीं कर रहा हूँ, बस आपको इतना ही करना है, यानी कि दोनों नंबर के बीच में आपको मॉड्यूलर ऑपरेटर का सिंबल देना है। अब यहाँ पर देखिए इसके जस्ट नीचे एक और ऑपरेटर है, इंक्रीमेंट ऑपरेटर और डिक्रीमेंट ऑपरेटर। तो इंक्रीमेंट ऑपरेटर और डिक्रीमेंट ऑपरेटर यहाँ पर लिखा गया, थोड़ा डेफिनेशन उसका समझिए। द इंक्रीमेंट यानी कि plus plus operator increments and add one, यानी कि जो है इंक्रीमेंट करता है और एक को जोड़ देता है। Its operands are and returns the value before of और आफ्टर द इंक्रीमेंट, यानी कि बिफोर, यानी कि अगर आप चाहते हो कि पहले जो वैल्यू थी वो भी मिल जाए और इंक्रीमेंट होने के बाद जो वैल्यू आई है वो भी मिल जाए, depending on where the operator is place, यानी कि ये डिपेंड करता है कि कहाँ पर आपने इंक्रीमेंट ऑपरेटर को लगाया है। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए दो तरीके से आप यहाँ पर एक्स प्लस प्लस लिख सकते हो और प्लस प्लस एक्स भी लिख सकते हो, यानी कि जो भी आपका नंबर है, सपोज सपोज करो एक्स नाम का कोई वेरिएबल है तो उसके लिए एक्स प्लस प्लस भी लिख सकते हो, प्लस प्लस एक्स भी इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। तो इफ यूज पोस्ट फिक्स, इसको बोलेंगे पोस्ट फिक्स, यानी कि अगर आपने एक्स प्लस प्लस लिखा है तो इसको बोलेंगे post fix with operator after operands, यानी कि अपने ऑपरेंट्स के बाद में अगर ऑपरेटर का यूज किया है तो फॉर एग्जांपल इस तरीके से लिखा गया है x plus plus, the increment operator increments and return the value before incrementing, यानी कि आपका जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर है वो इंक्रीमेंट तो करेगा लेकिन इंक्रीमेंट करने से पहले जो आपका प्रीवियस वैल्यू होगा वो भी रिटर्न करेगा, ठीक है। यहाँ पर इसी तरीके से प्रीफिक्स होता है, if use prefix with the operator before operands, यानी कि for example x plus plus यानी कि प्लस प्लस एक्स लिखा आपने, यानी कि पहले आपने प्लस प्लस लगाया और यहाँ पर देखिए बाद में, तो उसको बोलेंगे पोस्ट फिक्स, उसको बोलेंगे प्रीफिक्स।
The increment operator increments and return the value after incrementing. इसका मतलब क्या हुआ कि इंक्रीमेंट ऑपरेटर जो है वो इंक्रीमेंट तो करेगा और इंक्रीमेंट करने के बाद आपको वैल्यू रिटर्न कर देगा, लेकिन यहाँ पर आपको प्रीवियस जो वैल्यू है वो भी मिल जाएगा। इस तरीके का डिफिनेशन यहाँ पर लिखा गया। तो इसका टेस्टिंग करिए जरा, यहाँ पर आइए, इसको मैं हटा दूंगा। इस तरीके से मैंने यहाँ से हटाया और देखिए एक वेरिएबल बनाता हूँ जरा एक्स नाम का और इसमें मैं टेन को असाइन कर देता हूँ। मैंने टेन को असाइन किया और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ एक्स प्लस प्लस एक्स से डिफाइन करता हूँ। उसके बाद क्या करूँगा, अलर्ट में मैं एक्स को प्रिंट कर रहा हूँ, यानी कि जो एक्स है उसको मैंने यहाँ पर अलर्ट में इस तरीके से प्रिंट कर दिया। एक बार आके यहाँ पर रिलोड करेंगे, यानी कि यहाँ पर आके रिलोड करेंगे तो देखिए अभी क्या आएगा, इलेवन आएगा। तो अभी हमने कौन से ऑपरेटर का यूज किया है, पोस्ट फिक्स, यानी कि पोस्ट फिक्स इसको बोलेंगे पोस्ट फिक्स, ठीक है। तो अगर आपको चाहिए ये वाला नंबर तो ये कैसे मिलेगा, इसके पहले जस्ट यहाँ पर एक वेरिएबल और बनाएंगे वाई के नाम से। यहाँ पर इस से मैंने वाई नाम से वेरिएबल बनाया और इसको भी आप जरा प्रिंट करिए अलर्ट में, तो वाई में क्या आएगा, एक्स में क्या आएगा वो देखिए जरा। तो मैंने यहाँ पर वाई को भी प्रिंट कर दिया है और एक्स को भी प्रिंट कर दिया ऊपर। तो पहले तो आपका जो इंक्रीमेंट हुआ वो आएगा, रिलोड करिए, देखिए इलेवन आया और यहाँ पर टेन आया। तो जरूरी नहीं कि आप अलर्ट में ही प्रिंट करिए, आप किसी भी टैग में प्रिंट कर सकते हो या आप डॉक्यूमेंट डॉट राइट का यूज करके प्रिंट कर सकते हो। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो एच वन है इसमें प्रिंट करता हूँ। तो एक काम करता हूँ, यहाँ पर एक कॉन्स्टेंट बना लेता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ जरा लेट एच वन के नाम से, और जो एच वन है उसको मैं सेलेक्ट करूँगा। तो डॉक्यूमेंट का यूज करेंगे, यानी कि डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर इस से डिफाइन करेंगे और यहाँ पर जो एच वन है हमारा उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने एच वन को सेलेक्ट किया, लास्ट में टर्मिनेट करूँगा और यहाँ पर आपको दोनों ही जगह पर देखिए क्या करना है, एच वन का यूज करना है, इस तरह से डॉट इनर html डिफाइन करना है और यहाँ पर आपको इस तरह से इक्वल टू का सिंबल देना है और यहाँ पर एक्स को वैल्यू को प्रिंट कर देना है, ठीक है। एक और एच वन यहाँ पर बना, यानी कि एक और पी टैग बना लेते हैं, इसमें जो है हमारा पोस्ट फिक का वैल्यू प्रिंट होगा, इसलिए यहाँ पर मैंने इसको प्रिंट प्रिंट किया और यहाँ पर हमने पी टैग को डिफाइन किया इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर मैंने पी टैग को डिफाइन कर दिया और यहाँ पर मैं पी कर दूंगा। तो पी में हम वाई को वैल्यू प्रिंट करते हैं तो पी डॉट इनर html इस तरीके से मैंने डिफाइन किया और यहाँ पर मैं जो वाई आ रहा है उसको भी प्रिंट कर देंगे। इस तरीके से मैंने प्रिंट किया, ठीक है। यहाँ पर दोनों मैंने प्रिंट कर दिया। रिलोड करिए जरा, तो देखिए इलेवन आया और टेन आया। अब इलेवन टेन आया क्योंकि यहाँ पर क्या आपने कौन सा ऑपरेटर यूज किया है, जब जब आप पोस्ट फिक्स ऑपरेटर का यूज करेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ, आपको प्रीवियस नंबर मिल जाएगा। लेकिन यही चीज़ अगर आप x plus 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 x लिखते हैं, यानी कि प्रीफिक्स ऑपरेटर का यूज करते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब आपको सिर्फ इलेवन मिलेगा। दोनों ही सिचुएशन में आपको यहाँ पर इलेवन ही रिटर्न आएगा क्योंकि ये पहले इन, पहले ही इंक्रीमेंट कर देता है वेरिएबल को, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, एक्स प्लस प्लस में जब आप लिखते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका अगर आपको पिछला नंबर भी चाहिए तो ये भी आपको पिछला नंबर दे देगा, किसी वेरिएबल में बस आपको स्टोर करना है। देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से स्टोर किया, रिलोड करेंगे तो यहाँ पर एक में तो टेन आएगा, एक में इलेवन आएगा। तो ये जो टेन है ये आपका प्रीवियस नंबर है क्योंकि आपने यहाँ पर पोस्ट फिक्स का यूज किया। अगर यही चीज़ आपने प्रीफिक्स से किया होता, यानी कि यहाँ पर अगर आपने प्रीफिक्स का यूज किया होता, इस तरीके से प्लस प्लस एक्स लगाया होता, इसका मतलब क्या हुआ, अब दोनों ही में, यानी कि दोनों में ही आपका इलेवन ही आएगा, यानी कि दोनों में ही कंडीशन तो दोनों में सेम होता है, यानी कि प्लस वन दोनों में होता है, यानी कि आप इस तरीके से लिखते हो ना, तो इसमें क्या होता है एक्चुअली एक्स प्लस वन इस तरीके से ऐड होता है, यानी कि एक्स प्लस वन। तो दोनों सिचुएशन में यही होगा, लेकिन पोस्ट फिक्स में आपका जो प्रीवियस नंबर वो में मिल जाएगा, लेकिन प्रीफिक्स में आपका नंबर जो है प्रीवियस वाला वो नहीं मिलेगा। सेम इसी तरीके से डिक्रीमेंट ऑपरेटर में भी काम करता है, यानी कि यहाँ पर देखिए decrement operator as it is work करता है। यहाँ पर अगर आपने माइनस माइनस लगाया, इसका मतलब क्या हुआ कि पहले तो माइनस हो जाएगा, उसके बाद दोनों ही वैल्यू आपको माइनस में, यानी कि माइनस सॉरी नाइन मिलेगी।
अगर आपने यहाँ पर लास्ट में लगाया माइनस माइनस, इसका मतलब क्या हुआ, दोनों ही वैल्यू आपको पहले तो पहले तो आपको यानी कि पहले तो नाइन मिलेगा, दूसरी बार आपको क्या मिलेगा, वाई में जो जाएगा नाइन टेन, यानी कि जो प्रीवियस नंबर था वो मिल जाएगा, ठीक है। रिलोड करेंगे इस तरीके से, देखिए यहाँ पर नाइन आया और यहाँ पर टेन आया, क्योंकि आपने पोस्ट फिक्स ऑपरेटर का यूज किया है यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से। तो प्रीफिक्स और पोस्ट फिक्स में आपको कंफ्यूजन कंफ्यूज नहीं होना है। ARITHMETIC ऑपरेटर आपको सारे बताए गए, कंफ्यूज नहीं होना है उसमें। मॉड्यूलर ऑपरेटर कैसे यूज करना है वो भी बताया गया। तो मॉड्यूलर ऑपरेटर कैसे यूज करना है वो आपको मैंने थोड़ी देर पहले ही समझाया था इस चीज़ को। तो पोस्ट फिक्स और प्रीफिक्स आपको ध्यान रखना है दोस्तों, कभी भी आपकी सिचुएशन ऐसी रहेगी कि आपको प्रीवियस नंबर भी चाहिए तो आपको पोस्ट फिक्स का यूज करना है। अब हमेशा ही ज़्यादातर केस में पोस्ट फिक्स ही यूज होता है, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू सून. आपको टास्क जो है, टास्क आप लोग जरा देख लीजिए, जो भी आपका टास्क है यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये जो टास्क है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, यह, यही आपका टास्क है। यहाँ से जैसे मैंने यहाँ पर फिफ्टी दिया और यहाँ पर भी ट्वेंटी देता हूँ इस तरीके से, और यहाँ पर गेट रिमाइंडर पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिख के आया योर रिमाइंडर इज हियर टेन, यानी कि जो भी रिमाइंडर है वो टेन आया। इस तरीके से यहाँ पर फोर्टी फाइव देंगे और यहाँ पर अगर आप थ्री देते हैं इस तरीके से तो जो रिमाइंडर है वो क्या आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि फोर्टी फाइव थ्री से पूरा पूरा डिविजिबल है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर फोर्टी थ्री कर दें और आप क्लिक करें तो यहाँ पर क्या आएगा, रिमाइंडर गेट, यानी कि वन रिमाइंडर आया। तो इस तरीके से आपको रिमाइंडर कैलकुलेट करना है और इससे बेहतर डिज़ाइन में आपको भेजना है करके, ठीक है। आप चाहे तो सभी ऑपरेटर्स के लिए डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इस तरीके का कैलकुलेटर, सॉरी, इस तरीके का एक जो है एप्लीकेशन फंक्शनलिटी बिल्ड करके हमें सेंड करना है। तो ये जो टास्क है ये आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके सिर्फ और सिर्फ फंक्शनलिटी को देखेंगे, आपको कोड नहीं देखना है, यानी कि इसका जो सोर्स कोड है वो आपको ओपन करके नहीं देखना है। Thanks for enjoying the premium education of Just for Code. See you soon.